नमस्कार दोस्तों, रोचक जानकारी में आपका स्वागत है दोस्तों जब भी घर में पेड़ पोधी लगाने की बात आती है तो सबसे पहले ये प्रशन उठता है कि घर में कौन से पोधी लगाना शुब होगा और कौन से अशुब ये आज के समय में बहुत बड़ा प्रशन है कि घर में नीबू का पेड़ लगाना शुब माना जाता है या फिर अशुब तो ये शुब होता है इसके कई प्रकार के दोस्तों सकारात्मक प्रभाव भी होते हैं अगर वास्तु के दरश्टी से देखें तो घर में नीबू का पेड़ लगाना चाहिए और अगर पुराने समय के लोगों की में बात करूं तो घर में नीबू का पेड़ नहीं लगान चाहिए ये बहुत ही अशुब होते हैं लेकिन वास्तु विज्ञान में इस सोच को बिल्कुल उल्टा कर दिया है या मैं कहूं कि इस सोच को नहीं माना जाता है वास्तु के अनुसार ऐसे काटे वाले पेड़ पोधे होते हैं जिनहीं घर में लगाना शुब माना जाता है ऐ वैसे ही वास्तु दोश को दूर करने के लिए भी नीम्बू सकारात्मक माना जाता है। बहुत ही सायक है ये आपके घर में वास्तु दोश को दूर करने के लिए। आपने देखा होगा कि नजर उतारने के लिए और बुरी नजर से बचाने के लिए नीम्बू का प्रियोग किया जाता है। वैसे ही अगर आपके घर में नीम्बू का पोधा है इससे वास्तुदोष नश्ट होता है और साथ ही इससे नकारात्मक उरजा भी दूर होती है। और वापस पेड़ में इसे डाल दें। आप देखेंगे कि व्यक्ति की तब्याट ठीक होने लगती है। अगर किसी व्यक्ति को डरावने सपने आते हैं तो नीम्बू उसमें भी बहुत ही कारगर होता है। डरावने सपने आते हैं जिसकी वजह से व्यक्ति सो नहीं पाते हैं और आप एक हरा निम्बू लें उसे रोज अपने पास रखके सो जाएं जब वैं सूख जाए तो दूसरा निम्बू लें ऐसा आप पांच बार लगातार करते रहें इससे आपको आने वाले डरावने सपने हमेशा के लिए गायब हो जाएंगे और आप बहुत ही शान्ती से सो पाएंगे निम्बू का पोधा लगाने के कुछ नियम होते हैं दोस्तों उन नियम का आपको पालन करना होगा जैसे कि नीम्बू का पेड लगाने के जो नियम है अगर आप उनका पालन नहीं करते हैं तो वो अशुब हो सकता है जैसे कि मुख्य द्वार पर नीम्बू का पोधा नहीं लगाना चाहिए कभी भी भूलकर मुख्य द्वार पर नीमु का पोधा नहीं लगाना चाहिए इससे घर में नकारात्मक उर्जा प्रुवेश करती है नीमु का पोधा घर में लगाना अशुब नहीं होता लेकिन मुख्य द्वार पर लगाना अशुब होता है अगर मुख्य द्वार पर नीम्भु का पोधा होता है तो उसे कई प्रकार की मुस्विबतें आपके जीवन और आपके परिवार वालों के जीवन में प्रुवेश कर सकती है इसलिए इस बात का विशेश ध्यान रखें घर के आंगन में भी नीम्बू का पोधा नहीं लगाना चाहिए हर कोई चाहता है कि उसका आंगन सुन्दर लगे उसमें कई प्रकार के पेड़ पोधे हो लेकिन एक बात का हमेशा ध्यान रखे नीम्बू का पोधा आंगन के बीचों बीच कभी नहीं लगाना चाहिए इससे कई प्रकार की मुसिबते आप पर आ सकती है लेकिन अगर आप नीम्बू का पोधा घर के आंगन में लगाना चाहते हैं या लगा चुके हैं तो उसके चारोर तुलसी लगा दीजिए नीम्बू के पोधे की नकारात्म कुर्जा वही नश्ठ हो जाएगी नीम्बू का पोधा लगाने के इन नियमों को हमेशा ध्यान रखे नीम्बू के पोधे को घर में लगाने के कई प्रकार के फायदे और नुकसान दोनों ही होते हैं इसलिए दोस्तों इन बातों का विशेश दियान रखें, वैसे तो नीम्बू का पोधा लगाने के फायदे भी बहुत सारे हैं, जैसे कि बुरी हमाये घर में प्रवेश नहीं करती हैं, ऐसा माना जाता है कि अगर नीम्बू का पोधा घर में लगा हुआ होता है, तो किसी भी प्रकार की नकारात्मक हवा घर में प्रवेश नहीं कर पाती है, अगर कोई नेगेटिव उर्जा घर में प्रवेश करने की कोशिश भी करती है, तो वापस लूर जाती है, इसलिए कहा जाता है कि घर में किसी कोने वाले स्थान पर नीम्बू का पोधा लगाना चाहिए, ज इसका मतलब है कि बच्चे को नजर लग गई है वो बेचैन है बहुत छोटा बच्चा अपनी मुझ से नहीं बोल पाता है कि उसे किस प्रकार की तकलीफ हो रही है लेकिन ऐसा अगर हो रहा है तो पेड़ से एक बेदाग निम्बु लें और उसे बीच में से आधा काट लें क किसी बिना जल वाले स्थान पर फैग दें थोड़ी ही देर में बच्चे को अराम लग जाएगा दोस्तों निम्बु के ये गजब के फायदे हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा लाइक कीजेगा कमेंट कीजेगा और